नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने की योजना पर लगातार काम किया जा रहा है। 2017 में सत्ता में आने के बाद योगी सरकार ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे जैसी परियोजना का काम पूरा करा दिया है और वहीं आधा दर्जन परियोजनाओं का पर काम चल रहा है। ऐसे में अब सबसे लंबे एक्सप्रेसवे पर चर्चा शुरू हो गई है। जी हां, मैं बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश में बन रहे gorakhpur shamli expressway की, जो कि कनेक्टिविटी के लिहाज से बहुत ही बेहतरीन एक्सप्रेसवे होने वाला है। उत्तर प्रदेश में कनेक्टिविटी को एक्सप्रेस रफ्तार देकर विकास की गति को बढ़ाने की योजना पर लगातार काम चल रहा है। प्रदेश में कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए बड़े पैमाने पर एक्सप्रेसवे के निर्माण की योजना पर काम चल रहा है। योगी आदित्यनाथ सरकार में एक्सप्रेसवे निर्माण को लगातार रफ्तार दी जा रही है। प्रदेश में अब लंबे एक्सप्रेसवे के निर्माण पर काम हो रहा है और इन एक्सप्रेसवे को रिकॉर्ड समय पर पूरा भी किया जा रहा है। दरअसल उत्तर प्रदेश में अभी सबसे लंबा एक्सप्रेसवे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है और gangaexpressway इससे लंबाई में अधिक होने वाला है। लेकिन क्या वह यूपी का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे कहलाएगा? अगर आपके पास इसका जवाब नहीं है तो आज के इस वीडियो में हम आपको इसका जवाब देने वाले हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे gorakhpur shamli expressway होगा। gorakhpur shamli expressway का निर्माण 35,000 करोड़ की लागत से किया जाएगा और यह इकोनॉमिक कॉरिडोर एक्सप्रेसवे की योजना पर अब काम शुरू होने वाला है। माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश के सबसे लंबे एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी जा सकती है। दोस्तों, 700 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे का रूट मैप भी तैयार कर लिया गया है। पिछले दिनों केंद्रीय पथ परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री जी ने इस एक्सप्रेसवे के निर्माण को मंजूरी दिए जाने की बात कही है। gorakhpur shamli expressway राज्य के 22 जिलों 37 तहसीलों से होकर गुजरेगा। NHAI expressway का निर्माण कराएगी और इस योजना को अपने स्तर पर जमीन पर उतारने की तैयारी भी NHAI ने शुरू कर दी है। दोस्तों, 700 किलोमीटर लंबा यह एक्सप्रेसवे 6 लेन का होगा। गोरखपुर शामली कॉरिडोर यूपी का तीसरा सबसे बड़ा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे होगा। एक्सप्रेसवे भारत नेपाल सीमा के पास से होकर गुजरेगा और इस आसपास के इलाकों में सड़क कनेक्टिविटी को बढ़ाने से यहाँ तक आसानी और तेजी से पहुँच संभव हो सकेगी। सुदूर इलाकों को प्रदेश और देश के विभिन्न इलाकों से कनेक्ट करने में यह एक्सप्रेसवे सहायक होगा और इस एक्सप्रेसवे की मदद से चीन तक की गतिविधियों को भी कंट्रोल किया जा सकता है। साथ साथ ही एक्सप्रेसवे पर हवाई पट्टी का निर्माण किया जाएगा और इस हवाई पट्टी पर जेट विमानों की लैंडिंग की सुविधा रहेगी। आपात और युद्ध में जैसी परिस्थितियों में यहाँ युद्धक विमान लैंड कर सकेंगे। अभी ये सुविधाएं आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर मौजूद हैं। इस प्रकार की अन्य सड़कों पर ऐसी व्यवस्था में स्थिति में बदलाव आ सकता है। पूर्वांचल और पश्चिमी यूपी को gorakhpur shamli expressway से कनेक्टिविटी हो जाएगी। इससे गोरखपुर और शामली के साथ साथ 22 जिले के लोगों को फायदा मिलेगा। यह एक्सप्रेसवे गोरखपुर से निकलने के बाद संत कबीर नगर, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, बहराइच से होते हुए लखनऊ पहुंचेगा। लखनऊ से एक्सप्रेसवे सीतापुर, शाहजहांपुर, हरदोई, बदायूं, रामपुर, मुरादाबाद, बरेली, संभल, बिजनौर, अमरोहा, मेरठ, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर से होते हुए शामली तक जाएगा और इस दरमियान यह 37 तहसीलों को टच करता हुआ निकलेगा। यानी कि जो ये एक्सप्रेसवे है कनेक्टिविटी के लिहाज से और सामरिक लिहाज से भी बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। और ये एक्सप्रेसवे जो कि 700 किलोमीटर लंबा है, क्योंकि इसकी लंबाई अभी तक बंद है एक्सप्रेसवे में सबसे ज़्यादा है, तो संभवतः ये उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे भी कहलाएगा। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप अपने सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।